अस्तामेकुम ग्राइस वेलकम टू माई यूटीब चैनल आज किस वीडियो में हम करेंगे CS301 क्विज नबर 2 को सॉल्व तो हम स्टार्ट करते हैं क्विज को क्विज को स्टार्ट करने से पहले इत्मां व्यूवर्स चैनल पर नियू है वो चैनल पर सबस्क्राइब कर लें ताकि आपको CS301 की आने वाले असाइनमेंट, GDP, क्विज और मिड्टर्म की प्रिपरेशन इस चैनल पर करवाई जाए तो हम स्टार्ट करते हैं क्विज को सबसे पहले अगर डैश नोर्स होंगी एवियल ट्री में इस लेवल विल बी रफली एस लॉग 2 इन्टू 10 मिलियन ठीक है तो अब यहां भी आपको पता होना चाहिए हमरे पास था कि अगर एवियल ट्री में एन नोर्स होंगी तो आपके पास फार्मूला क्या होता है लेवल फाइंड करने का लॉग 2 n yani के यह जो 10,000,000 α मधर झाण 20кив नौर्स कि थेंगे अगर आपके पास 10 १ लट्री में तो भी आप उसका ल्यावल भी एवियल लाए विज यह नमेलियन ठीक है عण 10 चेओ नबर 2, फूल इलाकईट मैमड़ी डिंनमिकली बाइ यूजिंग डैसों ऑप्रेटर फ्रीक है तो जब हम डिनामिकली मैमीट को अलोकेट करते हैं तो उसके लिए हम दो ऑप्रेटर जोए हें वह यूज करते हां एक memory allocate करने के लिए और एक dynamic memory allocator जो हमने की होती है उसको remove करने के लिए delete करने के लिए memory को free करने के लिए ठीक है तो जो हम allocate करने के लिए use करते है वो हमारे पास होता है new operator और जो हम delete करने के लिए remove करने या memory को free करने के लिए use करते है वो हमारे पास होता है delete ठीक है तो यहां प option number C जो है वो आपके पास correct answer है, इन questions को इन MCQs को याद का लिया करें क्योंकि आप जो है, आपका मीटम का वेपर होगा, तो उसमें आपके 27 MCQs आएंगे, ठीक है, तो 27 MCQs जो हैं, वो आपके यही MCQs ही होते हैं, क्योंकि यह आपके handouts हैं, और आपके handouts ही MCQs आने हैं, तो उमीद है कि इसमें से बहुत से MCQs आपके मीटम के वेपर में आएंगे, तो नेक्स जो है, वो देखते हैं, क्योंकि एक हैं, MCQs number 3 क्या है, कि level order traversal for binary search query can be implemented, तो level order traversal जो होता है, binary search query के लिए, उसको हम कैसे implement कर सकते हैं, यहां पर उसको implement करने के लिए, हम कौन सा method यूज़ करते हैं, तो options क्या हैं, कि only through non-recursive method, both recursive and non-recursive, maximum, यहां पर recursive, तो जो हम level order traversal है, उसमें हम यूज़ करते हैं, recursive calls जो हैं, वो यूज़ करते हैं, binary tree को search करने के लिए, ठीक है, तो option number D, जो है, वो आपके पास इसका correct answer होगा, verified answer है, आप इंको as it is, याद कर सकते हैं, next one MCQs क्या है, कि dash is the maximum height of avl tree, तो avl tree की maximum height dash होती है, तो dash हमने यहां पर बताना है कि कौन सा correct answer है, 1.44 log 2n, 4.44 log 2n, log 2n यहां पर 1.44, तो आपके hand notes में ही given है, वहां से मैंने read किया था, कि avl tree जो है, उसकी maximum height होती है, 1.44 log 2n, यहां कि option number A है, वो हमारे पास इसका correct option है, कि avl tree की height कितनी होती है, maximum height 1.44 log 2n, important MCQs है, याद कर लेजिए तमाम students, next one MCQs है, कि int THDIF, यह एक program की statement है, ठीक है, तो इस program की state में हमने देखना है, और बताना है, कोई यह insert method है, avl में जब हम इस नोड को insert करते हैं, तो इसके लिए हम यह line राइट करते हैं, तो इस line में कौन सी यहां पे चीज जो है, वो miss है, वो हमने यहां से बतानी है, कौन सा symbol जो है, हम क्या करते है, हम जो left root होता है, root का left node होता है, उसकी height को हम minus करते हैं, root के right node की height से, तो यहां पे क्या आएगा, minus, कौन साइन, कौन से sign आएगा, option number B, यहां के minus to have, वो दर्मियान में आएगा, आप अपने hand words में इसको check out भी कर सकते हैं, next one, seven वाला MCQ है, कि every dash tree is a binary search tree, big, binary, small यहां पिर avial, तो every binary tree is a binary search tree, option number B, जो है, वो आपके पास इसका correct answer होगा, every binary tree is a binary search tree, next one MCQ है, कि we can calculate the dash of a sub tree, by counting its levels from the bottom, data items, height, balance, यहां फिर nodes, तो जब हमने किसी tree की height find करनी हैं, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, कि हम नीचे से levels को count करना start करते हैं, और root तक हम उनको count करते हैं, जो हम स्कूअ करते हैं, तो वहां से रिख करते हैं, लेख से WOODRUFF parts of the tree, जो हम्कार से रिख से प्रिख अप्र, क्या हम उनकों करना start करते हैं, तो नीचे से से रिख से refresh करते हैं and with leaf nodes, से start करको से रिख से रिख से remove node, से रिख से el Way, with dash. तो byening tree जो है वो उसको हम use कर सकते हैं. byening search tree को. bot integer और string data ठीक है. दोनों के लिए हम इसको use कर सकते हैं. bot integer and string data. next one and last one MCQs है. कि there are four causes of rotation in an dash tree. तो कौन सा ऐसा tree है जिसमें rotation के 4 causes होते हैं वो हमने बताना है तो वो किस में होते हैं ELV में AVL में EVL में यहां भी ALV में तो आप यहां पर देख सकते हैं कि यह जो तीन other options है 1, 3 and 4 यह तो हमारे हैंड वोट्स में है यह नहीं यह तो हमने पढ़ रही नहीं ठीक है तो हमारे पास कौन सा जो correct answer है वो खूंसा होगा AVL क्योंकि आपने AVL3 जो है उसका concept अपने हैंडोर्स में देखा है तो इसका correct रांज़ खूंसा होगा AVL3 यानिके option no.b यह था आपका CS301 quiz no.2 का solution मजीद solutions के लिए आपने चनल को subscribe करना है और चैनल के साथ आपका मुझीद CS301 की assignment gdb quizzes के solutions इस चैनल पर मिलते रहें और mid term की preparation की हवाले सी भी मैं कोशिच करूँगी के जल से चल इसकी वीडियो जो है तो ज्यादा जो आप अपना time है वो MC Qs को दिया करिए जो Qs कर वाए जाते हैं इनको याद किया करने पास पेपर दिखा करें ठीक है आपने ज्यादा time देना है उनको ज्यादा अच्छे से प्रिप्यार करना है ताकि आप अच्छे मार्क्स हों मिट्टा में गेन कर सकें